आज की वीडियो में class four lesson nine open a book यह एक पोयम है जिसका हिंदी में अर्थ और अनुवाद बहुत ही सरल शब्दों में समझेंगे। यहाँ पर बुक के विषय में बताया गया है। बुक पढ़ने से हमको अपने, अपना लक्ष्य प्राप्त होता है, देश दुनिया के विषय में, लोगों के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। आइए देखते हैं कि और क्या कुछ बुक के विषय में, किताब के विषय में बताया गया है। किताब से हम, हमको क्या क्या लाभ होते हैं, ये सारा चीज़ इसमें बताया गया है। आइए देखते हैं। ओपन मीन्स होता है खोलना, ए बुक मीन्स होता है एक किताब या किताब। किताब खोलना मतलब इंसान किताब को खोल करके क्या क्या कर सकता है, कितनी जानकारियाँ प्राप्त कर सकता है और क्या क्या हासिल कर सकता है, इस लेसन में यही सब दिया गया है। आइए देखते हैं। यहाँ पर पोएट जेन बास्कविल कहते हैं कि OPEN A BOOK, किताब खोलो, and you will find people and places of every kind, और आप पाएंगे हर तरह के लोगों और जगहों को। मतलब इसका कहने का मतलब ये है कि जब आप किताब खोलेंगे, किताब पढ़ेंगे तो आपको आ, हर तरह के लोगों और जगहों के विषय में जानकारी मिलेगी, हर जगह के विषय में, क्योंकि किताब में ही तो सब दिया रहता है। लोग किस तरह के लोग हैं, करंट अफेयर्स वगैरह में हर तरह के लोगों के विषय में दिया रहता है, कौन प्रधानमंत्री है, कौन राष्ट्रपति है, या कौन कौन सा पदक जीता, खेल में कौन आगे है, ये सब बुक ही तो है। बुक खोलेंगे तो आप जगह, ताजमहल कहाँ है, ये जगह, देश देश दुनिया के विषय में आपको जानकारी मिलेगी। यहाँ पर कहने का मतलब ये है, किताब खोलने का मतलब है किताब खोलकर पढ़ने से, किताब को पढ़ेंगे तो आपको तरह तरह की जानकारियाँ मिलेंगी। OPEN A BOOK, किताब खोले, एंड you can be, और आप बन सकते हैं। कैन मतलब सकते, बी मतलब बन, बनना, यू मतलब आप। यहाँ पर पोइट कह रहे हैं कि किताब खोल करके या किताब को पढ़कर आप बन सकते हैं। अब क्या बन सकते हैं वो तीसरी लाइन में दिया गया है। Anything that you want to be, हर वो चीज़ जो आप बनना चाहते हैं। एनीथिंग मतलब हर चीज़, दैट मतलब जो, यू मतलब आप या तुम, वांट मतलब चाहते हैं, टू बी मतलब बनना। यहाँ पर पोएट के कहने का मतलब यह है कि किताब खोलो या किताब पढ़ो और आप बन सकते हैं हर वो चीज़ जो आप बनना चाहते हैं। मतलब किताब को पढ़ करके, चीज़ों का अध्ययन करके आप जो भी बनना चाहते हैं, जो भी लक्ष्य हासिल करना चाहते हैं, कर सकते हैं। पोएट के कहने का ये मतलब है। अब थर्ड स्टैंजा में आते हैं। OPEN A BOOK, किताब को खोलें, एंड you can share, और आप साझा कर सकते हैं। शेयर मतलब साझा कर सकते हैं। वंडरस वर्ड्स मतलब आश्चर्यजनक शब्दों को, यू फाइंड इन देयर, जो आप वहाँ पर पाए हैं। मतलब किताब को पढ़कर, किताब में आप जो वंडरस, जो आश्चर्यजनक शब्दों को पाए हैं या आश्चर्यजनक चीज़ें जो वहाँ से किताब में आप सीखे हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। मतलब किताब से पढ़कर आप अपने जानकारी को लोगों तक पहुँचा सकते हैं, लोगों से साझा कर सकते हैं, लोगों को बता सकते हैं। लोगों को बताने के लिए चीज़ें आपके पास तभी रहेंगी जब आप किताब को पढ़ेंगे या अच्छी अच्छी चीज़ों का ज्ञान प्राप्त करेंगे। फोर्थ स्टैंजा देखते हैं, OPEN A BOOK, किताब खोलें, एंड I will to, और मैं भी खोलूँगा। मतलब आप किताब पढ़ें और मैं भी पढ़ूँगा। You read to me, आप मुझे पढ़ें, and I will read to you, और मैं आपको पढ़ूँगा। इसका कहने का मतलब ये है कि किताब को पढ़कर ही या जो ज्ञान होता है, अध्ययन होता है, इन्हीं के माध्यम से हम एक दूसरे के विषय में अच्छे तरीके से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। I hope बच्चों आप लोगों को अच्छे से इसका हिंदी में अनुवाद और अर्थ समझ में आ गया है और इस पोएम का भाव भी समझ में आ गया है। सब मिलाकर यही कहने का मतलब है कि किताब को किताब को पढ़ने से, किताब का अध्ययन करने से, नई नई जानकारियाँ प्राप्त करने से जो किताब होते हैं वो अच्छी अच्छी जानकारियाँ प्रदान करते हैं। लोग और जगहों के विषय में जानकारियाँ प्रदान होती है। बुक को, किताब को पढ़कर ही हम अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हैं और हमको एक दूसरे के विषय में जानकारी होती है। वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सभी चैप्टर्स के वर्ड मीनिंग, क्वेश्चन आंसर और हिंदी में अनुवाद बहुत ही सरल शब्दों में समझाया जाएगा। और हर वीडियो में मैं आपको बताती हूँ कि class 4 English की एक अलग से प्लेलिस्ट इस चैनल पर बनी हुई है, जहाँ पर जाकर आप सारे वीडियोज को पा सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियोज को पाने के लिए चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।